नमस्कार, Karamveer ग्रुप में आपका हार्दिक स्वागत है। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं पुस्तकालय सूचीकरण। इससे पहले मैंने पुस्तकालय वर्गीकरण को लेकर कुछ वीडियो बनाए हैं और मैं निरंतर बना रहा हूँ। आज उनके साथ साथ पुस्तकालय सूचीकरण में की कुछ थ्योरिकली पार्ट शुरू करने जा रहा हूँ और कुछ दिनों बाद इसका जो इन्हीं का जो प्रैक्टिकल करके मैं आपको मैं बताऊँगा। पुस्तकालय सूचीकरण, सूचीकरण किसे कहते हैं? सामान्य सी भाषा में समझ लें कि हमें बाज़ार जाना है तो कुछ आइटम्स हमें लेने पड़ेंगे, तो उसकी हम एक एक सूची बनाते हैं। तो उस सूची, उसी सूची को लेकर एक सूचीकरण दिया गया है। और पुस्तकालय में क्या है, उसकी आवश्यकता, क्या उद्देश्य, क्या कार्य, और उन्हीं के साथ साथ बताऊंगा कि इनमें से कौन सी चीज़ इम्पोर्टेंट जो आपके परीक्षा में आ सकती है। परीक्षा की दृष्टि से जो जो महत्वपूर्ण चीज़ होगी वो भी आपको साथ साथ बताता रहूँगा, उस पर भी आप गौर करें और इनमें से ही सवाल आपके परीक्षा में उठने वाले हैं। चलिए, पुस्तकालय जो सूचीकरण है उसको इंग्लिश में कहते हैं catalogue, C A T A L O G E, जिसकी उत्पत्ति ग्रीक, ग्रीक भाषा के काटा प्लस लोगस से हुई है। काटा का अर्थ है अनुसार या से, और लोगस का अर्थ है क्रम, विवेक या तर्कसंगत, अर्थात तर्कसंगत के अनुसार। कैटलॉग से तात्पर्य उन वस्तुओं से है जिसमें विवेक, तर्क, बुद्धि अथवा किसी क्रम के अनुसार सूचना का विन्यास हो। सूची की परिभाषा ये रहेगी सूचीकरण की। सूची एक कुंजी के समान है जो पाठकों के समक्ष ज्ञान जगत को प्रदर्शित करती है। एक तो आपके सूचीकरण की परिभाषा भी आ सकती है, या सूचीकरण किस भाषा से शब्द लिया गया ये भी आ सकता है, या जो कैटलॉग होंगे वो किन दो शब्दों से मिलकर बना, ये सवाल आपके एग्जाम में कई बार आया है और परीक्षा के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण है। तो दूसरा सवाल आता है कि सूची को नेत्रों की संज्ञा दी गई है, समझाइए। ये भी दो नंबर का सवाल आता है। तो सूची को नेत्रों की संज्ञा क्यों दी गई है कि जिस प्रकार से हम नेत्रों के द्वारा संसार का अवलोकन करते हैं, ठीक उसी प्रकार सूची के माध्यम से पुस्तकालय में संग्रहित पाठ्य सामग्री का हम अवलोकन करते हैं। दो नंबर का सवाल हर बार कई बार आता रहता है और हो सकता है आने वाले परीक्षाओं में आ, आपको देखने को भी मिले। अब जेम्स डफ ब्राउन ने सूचीकरण की क्या परिभाषा दी है, देखते हैं। ग्रंथों तथा उनमें वर्णित विषय सामग्री खोजने के लिए सूचीकरण एक व्याख्यात्मक, तर्कसंगत, सुव्यवस्थित तालिका तथा कुंजी है और यह किसी विशिष्ट पुस्तकालय में संग्रहित ग्रंथों तक ही सीमित रहती है। कहने का मतलब ये कि जेम्स डफ ब्राउन कह रहे हैं कि किसी भी पुस्तकालय के अंदर पुस्तक सामग्री को खोजने के व्याख्यात्मक तर्कसंगत तालिका या कुंजी है जो पुस्तकालय के ग्रंथों तक ही सीमित रहती है। डॉक्टर एस आर रंगानाथन जी कहते हैं, पुस्तकालय सूची एक उपकरण है जो पाठकों को पुस्तकालय में संग्रहित पाठ्य सामग्री के बारे में सूचना प्रदान करती है। तो दो नंबर का सवाल आता है, तो मेरे हिसाब से डॉक्टर रंगानाथन की जो परिभाषा वो सरल है, आप एग्जाम में याद कर सकते हो, लिख भी सकते हैं। आगे चलो, पुस्तकालय सूची का उद्भव एवं विकास। पुस्तकालय का मुख्य कार्य पाठकों की आवश्यकताओं और रुचि के अनुसार पाठ्य सामग्री का संग्रहण करना होता है और उसको सहायक क्रम में व्यवस्थित करना और आवश्यकता पड़ने पर उसको तत्काल पाठकों को सुलभ करना है। पुस्तकालय सूची पाठकों को पाठ्य सामग्री के बारे में सूचना प्रदान करने का कार्य करती है। प्राचीन काल में ग्रंथों की संख्या अत्यंत सीमित होती थी। ग्रंथ हाथ से लिखे जाते थे, अतः दुर्लभ और मूल्यवान वस्तुओं के रूप में बंद अलमारियों में रखे जाते थे। उस समय प्रत्येक ग्रंथ की केवल एक विस्तृत प्रविष्टि, जिसे एंट्री कह सकते हैं, तैयार की जाती थी। ऐसी सूचनाओं को वर्णनात्मक सूची कहते हैं। तो एक सवाल भी आ सकता है कि वर्णनात्मक सूची क्या होती है कि प्राचीन समय में जो दुर्लभ मूल्यवान ग्रंथ होते थे तो उसमें प्रत्येक ग्रंथ की एक विस्तृत प्रविष्टि तैयार की जाती थी और उस तरह की सूचनाओं को वर्णनात्मक सूची कहते थे। समय के साथ साथ कागज निर्माण और मुद्रण से संबंधित अनेक आविष्कार हुए, अतः ग्रंथों की संख्या में भी वृद्धि होने लगी। परंतु पुस्तकालयों का मुख्य कार्य ग्रंथों का संरक्षण ही माना जाता रहा, क्योंकि प्राचीन समय में कागज का ज़्यादा निर्माण नहीं होता था तो हर ग्रंथ को एकदम अलमारी में रखा जाता था। तो अतः प्रत्येक ग्रंथ की केवल एक अत्यंत संक्षिप्त प्रविष्टि निर्मित करने का प्रचलन हुआ। ऐसी सूची को तालिक तालिकात्मक सूची कहा जाता है। उपरोक्त दोनों प्रकार की सूचियों में प्रति ग्रंथ एक प्रविष्टि का ही निर्माण किया जाता था। बीसवीं सदी के आरंभ में पुस्तकालय सेवा संबंधी दृष्टिकोण में परिवर्तन हुआ। पुस्तकालय का कार्य पाठ्य सामग्री का संरक्षण न होकर उसका अधिकतम उपयोग करना हो गया। अब यह कहा जा सकता है कि यदि पाठक को अपने अभीष्ट ग्रंथ के बारे में तनिक भी सूचना ज्ञात है तो सूची की सहायता से उसको उसका अभीष्ट ग्रंथ प्राप्त करने में कोई कठिनाई नहीं होना चाहिए।
तो इस तरीके से हमने पढ़ा कि पुस्तकालय की सूची का पुराने समय में किस तरह से होते थे और धीरे धीरे जैसे कागज़ का आविष्कार हुआ तो आजकल कंप्यूटर के ज़माने में हमें जो भी पुस्तक चाहिए ऑनलाइन उसका हम रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और कुछ समय बाद उसका हम प्राप्त भी कर सकते हैं। अब आगे हम पढ़ेंगे पुस्तकालय सूची के उद्देश्य तथा आवश्यकताएँ। ये सवाल कई बार परीक्षा में आता है, या उसके उद्देश्य पूछे जाएँगे या पुस्तकालय सूची की आवश्यकता। पुस्तकालय सूची का मुख्य उद्देश्य पाठकों को पुस्तकालय में संग्रहित पाठ्य सामग्री उपलब्ध कराना है। यह पाठकों को पुस्तकालय में से अपना अभीष्ट ग्रंथ तत्काल खोज निकालने में सामर्थ्यवान बनाती है। सूची ग्रंथ अथवा उनमें वर्णित सामग्री को खोजने का एक साधन है। उनमें कुछ खोज नाम होते हैं। दो नंबर का एक सवाल आता है कि कुछ खोज नाम के, कुछ खोज नाम बताइए। जैसे कहने का मतलब कि खोज नाम का अर्थ कि हम जब भी पुस्तकालय में जा, जाएँगे तो पुस्तकालय किस माध्यम से खोजेंगे, अर्थात हमें या तो उसका लेखक का नाम मालूम होना चाहिए, या पुस्तकालय की का किताब का टाइटल मालूम होना चाहिए, या वो किस विषय की है, या उसका कोई प्रकाशक कौन है, वगैरह वगैरह। तो पहला है लेखक का नाम, दूसरा लेखक की आख्या या टाइटल, ग्रंथ या उस किताब का नाम अर्थात ग्रंथ का विषय नाम, सहकार कोलोबो सहकार जिसे संपादक होता है, प्रकाशक होता है, वो कोलोबोरेटर या सहकार कहलाते हैं। ग्रंथमाला में सीरीज, कई किताबों की सीरीज चल रही है, फर्स्ट सीरीज, सेकंड सीरीज, इस तरह से जो वॉल्यूम्स चलते रहते हैं उनका नाम। ये दो नंबर का सवाल इंपॉर्टेंट है, कई बार आता है। एक और इम्पोर्टेंट सवाल है, आधुनिक सूचीकरण का जनक किसे कहते हैं? चार्ल्स एमी कटर, शॉर्ट में सी ए कटर भी कहा जाता है। इन्होंने एक किताब लिखी थी रूल्स फॉर डिक्शनरी cataloguing अठारह सौ छिहत्तर में, और उनका जो द्वितीय संस्करण है अठारह सौ नवासी में, फिर तीसरा इक्यानवे में, चौथा उन्नीस सौ चार में आया था। तो चार्ल्स एमी कटर ने अत्यंत सरल तथा स्पष्ट रूप से सूची के निम्न उद्देश्यों का वर्णन किया है। पहला, किसी व्यक्ति को अभीष्ट ग्रंथ प्राप्त करने में सामर्थ्यवान बनाना यदि उसको ग्रंथ का लेखक, आख्या अथवा विषय ज्ञात हो। पहला क्या कोई भी व्यक्ति को उसका ग्रंथ प्राप्त करने के योग्य बनाना यदि उसके बाद उस लेखक का नाम ध्यान हो, उसके शीर्षक ध्यान हो या उस विषय का ज्ञात हो। दूसरा, यह प्रदर्शित करना कि पुस्तकालय से एक विशिष्ट लेखक के द्वारा रचित पुस्तक, विशेष विषय से संबंधित पुस्तक, एक विशेष प्रकार के साहित्य द्वारा रचित किताबें कौन कौन सी पुस्तकालय में उपलब्ध है।
ग्रंथ चयन करने में सहायता करना, जहाँ तक ग्रंथ के संस्करण हो, लक्षण का प्रश्न, जिसे तात्पर्य प्रश्न संख्या, चित्र आदि आदि। तो आगे रंगनाथन जी कहते हैं, सूची पुस्तकालय विज्ञान के नेत्रों के पुस्तकालय विज्ञान के सूत्रों के पालनार्थ एक उपकरण है। रंगनाथन जी सूची को एक उपकरण मानते हैं। पिछली हम परिभाषा में पढ़ चुके हैं। उन्होंने बहुत किताब लिखी है, five laws of library science, अर्थात पुस्तकालय विज्ञान के पाँच सूत्र। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से आपके लाइब्रेरी डिग्री के एग्जाम में, लाइब्रेरी कंपटीशन एग्जाम में बहुत सारे सवाल उठते हैं। तो उन्होंने लिखा है कि पाठक के लिए प्रत्येक पाठक को उसकी अभिष्ट पुस्तक प्रदान करना करना, प्रत्येक पुस्तक को उसका उपयुक्त पाठक प्रदान करना, पाठक के समय को नष्ट न करना, कर्मचारियों का समय नष्ट होने से बचाना। ये तो जनरली सामान्य सूची के उद्देश्य थे। अब हम कुछ और उद्देश्य पढ़ते हैं। जनरली यदि पाठक को ग्रंथ के बारे में तनिक भी सूचना, यानी लेखक का नाम, आख्या, ग्रंथ का नाम ज्ञात है तो पाठक अभीष्ट ग्रंथ खोजने में सहायक सिद्ध होगा। सूची में किसी विशिष्ट लेखक, विषय विषय, सहकारक, ग्रंथमाला आदि से संबंधित पुस्तकालय में समस्त पुस्तकालय में उपलब्ध समस्त पुस्तकों के बारे में जानकारी मिलती है। सूची का उद्देश्य पाठकों को प्रत्येक ग्रंथ के बारे में पूर्ण ग्रंथ पर जानकारी, लेखक का नाम, आख्या, संस्करण, वर्ष, खंड इत्यादि देना है। अब है सूची के कार्य। ये तो हम हम पढ़ रहे थे जो सूची के उद्देश्य। अब सूची के कार्य क्या है, इनमें ये भी सवाल आ जाता है, चार नंबर का हो या चाहे दस नंबर का। फंक्शंस ऑफ लाइब्रेरी कैटलॉग 1961 में सूचीकरण सिद्धांतों के अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आईसीसीपी, ये सवाल कई बार परीक्षा में आया है और इम्पोर्टेंट है। या तो आएगा आईसीसीपी की फुल फॉर्म पूछी जाएगी या पूछी जाएगी ये किस सन में हुआ था। आईसीसी का पूरा नाम है international conference on cataloguing principle. 1961 में जो हुआ था, मैं लेखक आख्या सूची के निम्नानुसार कार्यों का उल्लेख किया गया है। पहला है, क्या कार्य होना चाहिए लेखक आख्या सूची का? क्या पुस्तकालय में कोई विशिष्ट ग्रंथ है जिसको उसके लेखक आख्या या लेखक का नाम ग्रंथ में अंकित न हो तो केवल उसकी आख्या लेखक तथा आख्या की अनुपस्थिति में आख्या के लिए उपयुक्त स्थापन आख्या में उल्लेखित किया गया हो। अर्थात या तो लेखक का नाम होना चाहिए या लेखक का नाम नहीं उस विषय का शीर्षक होना चाहिए, शीर्षक नहीं है तो उस विषय से संबंधित कुछ न कुछ टाइटल होना चाहिए। दूसरा, यदि विशिष्ट लेखक के कौन कौन से, यानी किसी एक विशिष्ट लेखक के कौन कौन से ग्रंथ और किसी विशिष्ट ग्रंथ के कौन कौन से संस्करण पुस्तकालय में उपलब्ध है। अब ये जो कार्यों का उल्लेख किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में ICCP international conference on cataloguing principle. और अगला है कि, कि सूची क्या कार्य करती है, कि वस्तुतः सूची का कार्य पाठक के निम्न प्रश्नों के उत्तर देना। निम्न का पाठक के क्या क्या सवाल हो सकते हैं, जैसे कि मुझे ये एक्स वाई जेड कोई भी किताब चाहिए, ये पुस्तकालय में है या नहीं है, या उसको लेखक का नाम मालूम हो सकता है कि इस लेखक की किताब ये पुस्तकालय में है या नहीं है, इसके संस्करण है या नहीं है, तो उसके बारे में ये चीज़ें हैं। क्या पुस्तकालय में अमुक लेखक का अमुक ग्रंथ है, इसके लिए पुस्तकालय में संग्रहित समस्त पुस्तकों को उनके लेखकों के अंतर्गत प्रविष्टि की जानी चाहिए। ऐसे प्रविष्टियों को लेखक प्रविष्टियाँ कहते हैं। अर्थात जब हम पुस्तकालय में सभी किताबों की जो एंट्री एक लेखक वार करते हैं तो एक सूची बनाई जाती है, तो वो सूची लेखक सूची या लेखक प्रविष्टियाँ कहते हैं। अमुक लेखक के कौन कौन से ग्रंथ पुस्तकालय में उपलब्ध है, इसके लिए विशिष्ट लेखक द्वारा रचित समस्त पुस्तकों की जानकारी सूची में एक ही स्थान पर उपलब्ध हो सके। क्या पुस्तकालय में अमुक आख्या यानी टाइटल का ग्रंथ उपलब्ध है, इसके लिए पुस्तकालय के उनकी आख्याओं के अंतर्गत एंट्री करके आख्या प्रविष्टियों का निर्माण करना चाहिए। अगला है, क्या अमुक संपादक संपादक द्वारा संपादित या अनुवादित किसी अन्य सहकारक द्वारा प्रस्तुत अमुक ग्रंथ पुस्तकालय में उपलब्ध है, तो इसके लिए पुस्तकालय में संग्रहित प्रत्येक ग्रंथ को सहकारक के अंतर्गत प्रविष्ट करना चाहिए। इन प्रविष्टियों को सहकारक प्रविष्टियाँ कहते हैं। अर्थात सहकारकों के के जरिए हम अगर सूची बनाए तो वो सहकारक सूची कहलाती है। अमुक संपादक द्वारा संपादित अनुवादित अन्य सहकार प्रस्तुत कौन से ग्रंथ, इसके लिए सहकारक द्वारा पुस्तकों के संबंध में एक ही स्थान पर जानकारी प्राप्त हो सके ऐसी सूची तैयार करनी। इस तरह से ये चीज़ें कुछ दे रखी है और हम इसमें आगे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो देखते हैं। इस तरीके से ये जनरली चीज़ें हैं जो आप अपनी किताब में से पढ़ सकते हैं और, और जो इम्पोर्टेंट है जी जो चीज़ें हैं वो मैं आपको समय समय पर बताता रहूँगा।